नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, अनुदेशक नियमितीकरण का क्या रहा? अनुदेशकों का नियमितीकरण होगा या नहीं होगा? अगर होगा तो कब होगा? वो कौन सी डेट आएगी जिस दिन घोषणा की जाएगी? घोषणा में आखिर क्या-क्या रहेगा? इस तरीके के बहुत सारे सवाल सभी अनुदेशकों के मन में चल रहे हैं और चलेंगे भी, क्योंकि जब तक नियमितीकरण की घोषणा पूर्ण रूप से हो नहीं जाती है तब तक सभी के मन विचलित रहेंगे और सभी को ये सवाल घेरे रहेंगे कि क्या सच में अनुदेशकों का नियमितीकरण होने वाला है या नहीं। इस तरीके की बहुत सारी पोस्ट भी लगातार बहुत सारे ग्रुप पर चलती हैं, सोशल मीडिया पर चलती हैं कि अनुदेशकों का नियमितीकरण होगा या नहीं होगा। बहुत सारे लोग अलग-अलग भ्रमित तरीके की पोस्ट भी डालते रहते हैं। हम आज इस वीडियो के माध्यम से आपको एक पोस्ट दिखाते हैं जो पोस्ट आपके हिमांशु वर्मा जी के द्वारा की गई है और इन्होंने इस पोस्ट में खुलकर सभी बातों पर प्रकाश डाला है कि आखिर अनुदेशक नियमितीकरण का सच क्या है। हम अभी इस पोस्ट को पूरा देखेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको हिमांशु वर्मा जी की एक पोस्ट दिखाऊंगा जिसमें उन्होंने नियमितीकरण की लेख को लेकर सारी बातों को बिल्कुल सटीक तरीके से बताया है। इससे आपके बहुत सारे सवालों का जवाब भी मिल जाएगा। तो बिना देर करे हुए हम हिमांशु वर्मा जी की वो पोस्ट पूरी पढ़ लेते हैं। प्रिय अनुदेशक साथियों, साथियों जैसा कि पूर्व के कई माह से आपको मेरे द्वारा अवगत कराया जा रहा है कि हम लोगों का नियमितीकरण होने जा रहा है, आज उस खबर की महक की हलचल पूरे प्रदेश में चल रही है और इसी के साथ सभी की उत्सुकता अपनी पराकाष्ठा के साथ तर्क वितर्क करने पर मजबूर कर दे रही है। तर्क वितर्क करिए, लेकिन इतना हमेशा याद रहिए कि नियमितीकरण की घोषणा होने के बाद आपस में शर्मिंदा ना होना पड़े। अगर मेरी बात हल्की होती, उसमें कोई फरेब होता तो क्यों नहीं झूठ साबित हो रही, जबकि कई ऐसे भ्रमित करने वाले अवसर आए हैं, लेकिन मैंने तुरंत उनका खंडन किया, कभी भी अपनी बात से पीछे नहीं हटा और दिन ढलते ढलते सब साफ भी हो गया। साथियों, इसमें किसी का कोई श्रेय नहीं है, लेकिन होड़ मचनी शुरू हुई है। मैं कहता हूं, घोषणा होने के बाद एक एक आदेश मैं तारीख सहित आदेश डालूंगा। पूरी प्रक्रिया की तारीख समेत डिटेल जब सार्वजनिक करूंगा तब क्या जवाब दोगे? जब तुमने सोचा ही नहीं था, व्यंग करते थे, उन तारीखों से मिलान कर लेना कि पहले काम शुरू हुआ था या तुम्हारा प्रयास। ये सब प्रदेश का सम्मानित अनुदेशक खुद तय करेगा। अब तो लोग बीच का रास्ता भी निकालने लगे हैं, पोस्ट एफबी पर ना डालकर सीधे व्हाट्सएप पर डालते हैं ताकि कभी भी पलटी मारी जा सके। फिर से वही बात कहना है कि आप लोगों का नियमितीकरण होने जा रहा है, यही सच है, इसमें किसी का कोई रोल नहीं है। इसलिए आम अनुदेशकों से अपील है, जागरूक बने, आत्मनिर्भर बने, साहसी बने, सोच व्यापक रखे ताकि अब आपका कोई शोषण ना कर सके। अपने आप को पहचानो, नेता आपसे हैं, आप नेता से नहीं।
मैं कोई नेता नहीं, आप सभी का भाई हूं। जितना आपको मिलता है उतना ही मुझे भी मिलता है। कोई क्यों किसी को गुमराह करेगा। और एक बात की जो लोग जरा जरा सी बात पर ये पूछने लगते हैं कि कहाँ चले गए नियमितीकरण करवाने वाले, तो सुन लो, मौत ही नियमितीकरण से दूर ले जा सकती है, अन्यथा मैं कायर नहीं हूं, मैं झूठा नहीं हूं, मैं किसी से डरता नहीं, मैं भागने वालों में से नहीं हूं। अगर खुद सच्चे हो हुआ करो तो दिल गवाही दे तो फोन 24 घंटे खुला रहता है, जब जी चाहे फोन कर सकते हैं, सबके सवालों का जवाब दूंगा। प्रिय साथियों, नियमितीकरण बस चंद कदम दूर है, कुछ दिन और शेष हैं। सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं है। वो हिमांशु वर्मा जी के द्वारा की गई है और इस पोस्ट के माध्यम से आपको आपके बहुत सारे सवालों का जवाब भी मिल गया होगा। इस पोस्ट में आपने देखा कि हिमांशु वर्मा जी ने बिल्कुल साफ तौर पे कहा है कि कुछ ही कदम दूर है अनुदेशकों का नियमितीकरण, तो आप सभी लोग धैर्य बनाए रखें, किसी भी गलत तरीके की खबरों पर ध्यान ना दें। अगर आपको कोई गलत चीज लगती है तो उसको आगे फॉरवर्ड ना करें। सिर्फ एक बात मन में ठान के चलें कि नियमितीकरण होगा और नियमितीकरण की बिल्कुल सटीक जानकारी आपको लगातार भी मिलती रहेगी। बस कुछ दिन की बात है। हिमांशु वर्मा जी ने बिल्कुल साफ तौर पे कहा है कि कुछ दिन की बात है, अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी है तो आप डायरेक्टली उनको फोन करके उनसे उस चीज पर राय मशवरा भी ले सकते हैं। हिमांशु वर्मा जी लगातार सभी की कॉल का जवाब भी देते हैं। इस चीज का एक्सपीरियंस मैं पर्सनली भी कर चुका हूं। बहुत ही साफ दिल के इंसान हैं और उन्होंने जिस तरीके से सभी से एक रिक्वेस्ट की है कि आप लोग भ्रमित तरह की खबरों पर ध्यान ना दिया कीजिए। और सच बात है, अगर आप इस तरीके की भ्रमित खबरों पर ध्यान देंगे तो आपको निश्चित तौर पर गलत ही जानकारी मिलेगी, जिसका असर कहीं ना कहीं आगे आपको दिखाई दे सकता है। तो फिलहाल अनुदेशक समायोजन, अनुदेशक नियमितीकरण पर ये जो पोस्ट थी जिसके माध्यम से आपके सभी सवालों का जवाब निश्चित तौर पर आपको मिल गया होगा। अनुदेशकों से संबंधित जो भी अपडेट निकलेगी वो लगातार मैं अपने चैनल पे आपको दिखाता रहूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। धन्यवाद।